नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Govt Jobs UP के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, ये वीडियो junior assistant 2016 भर्ती के उन अभ्यर्थियों के लिए है जो 15 सितंबर से शुरू होने वाले इंटरव्यू में भाग लेने जा रहे हैं। जो इंटरव्यू में शामिल होंगे उनको विभाग आवंटन का एक प्रारूप देना है भरकर इंटरव्यू के समय। ऐसा विभाग आवंटन आपको देना है कि आपको अपने ज़िले में ही नौकरी करने को मिल जाए। और मेरी एक बात हमेशा याद रखिएगा, अपने ज़िले में नौकरी करना सबसे बेस्ट होता है। डिपार्टमेंट मायने नहीं रखता है, तमाम तरह की चीज़ें जो आपके दिमाग में चल रही होंगी वो मायने नहीं रखती हैं, ठीक है, वो सब कुछ मायने नहीं रखता। आप अपने अगर ज़िले में नौकरी कर रहे हैं, शाम का खाना अगर घर पे खा रहे हैं तो वो सबसे ज़रूरी है और सबसे फ़ायदेमंद होता है, ठीक है। इसके पहले जितनी भी भर्तियां junior assistant, स्टेनोग्राफर, जिसमें भी विभाग वरीयता मांगी जाती रही है, Govt Jobs UP चैनल का और हमारे प्लेटफॉर्म का हमेशा से रिकॉर्ड रहा है कि हमने हमेशा आपको विभाग आवंटन के बारे में स्पष्ट एकदम जानकारी दी है। और लोग जो आज नौकरी कर रहे हैं, आज मुझे ये कहने में ज़रा भी संकोच नहीं है कि शायद ही कोई ऐसा डिपार्टमेंट होगा जहां Govt Jobs UP टीम से जुड़े, अ, कैंडिडेट नौकरी ना कर रहे हों। हर एक डिपार्टमेंट में नौकरी कर रहे हैं और कहीं भी कोई भी काम होता है तो हो जाता है तुरंत। और उन सबको अपना अपना मनचाहा डिपार्टमेंट मिला और वो आज भी जब भी उनसे वार्ता होती है तो हमेशा इस चीज़ का ज़िक्र ज़रूर करते हैं कि आपके द्वारा बताए गए विभाग आवंटन के बाद हमें ये ये विभाग मिला, हमें ऐसा ऐसा मिला, हम अपने ज़िले में नौकरी करने को मिल रहा है। बहुत शुक्रगुजार रहते हैं, बहुत धन्यवाद देते हैं। तो अब बारी है junior assistant 2016 वालों की। आपको विभाग आवंटन कैसे भरना है आगे वीडियो में इसी पर बात होगी, तो वीडियो में बने रहिएगा और जो भी आपके मित्र हों उन तक ये वीडियो, जो इंटरव्यू देने जा रहे हैं उन तक ये वीडियो ज़रूर शेयर कर दीजिएगा, ठीक है। तो वीडियो को स्किप मत कीजिएगा ज़रा भी। तो ये आपका विभागों हेतु वरीयता प्रपत्र है। इसमें सबसे मैं एक एक करके आपको सारी चीज़ें डिटेल में बताता रहूँगा कैसे क्या चीज़ें करनी। सबसे पहले तो आपको रजिस्ट्रेशन नंबर भर देना है अपना, ठीक है, सिर्फ अंकों में भरना है, यहाँ पे अपनी कलाकारी मत दिखाइएगा। रोल नंबर भर दीजिएगा अंकों में, सिर्फ जन्मतिथि भर दीजिएगा, जैसे आपकी एक, एक जनवरी है तो एक एक उन्नीस सौ बानवे या उन्नीस सौ क्या जो भी है, ठीक है। और अपना नाम हिंदी में, ठीक है, मतलब जैसे आपका नाम शशांक है तो शशांक हिंदी में लिखना है, ठीक है, ये हो गया। अब नीचे आते हैं, ठीक है। आयोग के विज्ञापन संख्या द्वारा सम्मिलित इतने द्वारा सम्मिलित कनिष्ठ सहायक व कनिष्ठ लिपिक सामान्य चयन प्रतियोगितात्मक परीक्षा 2016 दो के अंतर्गत कनिष्ठ सहायक व कनिष्ठ लिपिक के कुल 536 पदों पर चयन हेतु वांछित वरीयता नीचे दिए गए विभागों के सामने वरीयता क्रम के कॉलम में स्वेच्छानुसार भरें। अब देखिए इस वरीयता प्रपत्र को भरा कितने डिपार्टमेंट है, 15। कोई भी कॉलम रिक्त न रखें, ठीक है। आयोग साक्षात्कार में जो भी पद उपलब्ध होगा, जो भी आपकी मेरिट होगी उस हिसाब से आपको आवंटित करेगा, ठीक है।
तो इसमें अगर आपको जैसे कैसे भरना है, सबसे मेन चीज़, अगर आपको नियंत्रक विधिक माप विज्ञान चाहिए पहले नंबर पे, तो आप यहाँ अंकों में लिखेंगे ज़ीरो वन और यहाँ लिखेंगे एक, ठीक है, शब्दों में, ठीक। अब कई लोग है तो हैं कि पहला, दूसरा, चौथा, तीसरा, ये नहीं करना है, ठीक है। आप अगर यहाँ लिखेंगे एक तो यहाँ लिखेंगे एक, यहाँ लिखेंगे दो तो यहाँ लिखेंगे दो, यहाँ लिखेंगे तीन तो इधर लिखेंगे शब्दों में तीन। पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा नहीं करना है, ठीक है, याद रखिएगा, ठीक। और दूसरी चीज़, अब ये मत कहिएगा भैया कि मुझे ये सब चीज़ें पता है, कैसे पता है, क्या पता है, नहीं पता है, लेकिन जो पता है वो बता रहा हूँ, वो सही है और वही है, है, ठीक है। वहाँ जाके पूछ भी लीजिएगा किसी से यूपी ट्रिपल। अब आते हैं विभाग के ऊपर। सबसे पहला डिपार्टमेंट कौन सा है भाई? निदेशक प्राविधिक शिक्षा, टेक्निकल एजुकेशन, मुख्यालय हेतु पंद्रह पद हैं। ये पंद्रहों के पंद्रहों पद कहाँ पे हैं? कानपुर में, सॉरी लखनऊ लिख दिया, कानपुर में, ठीक है। अगर आपको कानपुर में नौकरी चाहिए या अगर आप कानपुर के आसपास रहते हैं, कभी आपका ट्रांसफ़र नहीं होगा, आप निदेशक प्राविधिक शिक्षा आंख बंद करके इसको ज़ीरो वन भर दीजिए, ठीक है। कानपुर या कानपुर के आसपास, अगर लखनऊ भी रहते हैं तो भी आप भर सकते हैं, ठीक है। ये सिर्फ कानपुर के लिए है, ठीक है। पहला नंबर जो है ये आपका, ये सिर्फ किसके लिए है? कानपुर के लिए। इसमें आपको कानपुर में पोस्टिंग मिलेगी, इसके अलावा कहीं पोस्टिंग नहीं मिलेगी, सिर्फ कानपुर, ठीक है। तो जो कानपुर और कानपुर के आसपास है वो ऊपर वाला भर सकते हैं। अब दूसरा आते हैं निदेशक प्राविधिक शिक्षा राजकीय पॉलिटेक्निक संस्थान, टेक्निकल एजुकेशन के अंतर्गत जो पॉलिटेक्निक आते हैं, पदों की संख्या छिहत्तर, ये पूरे जन-, जनपदों में रहते हैं। अगर आपको अपने जनपद में नौकरी चाहिए तो आप ये भर सकते हैं, मतलब आपके छोटे मोटे जनपद हैं जैसे महोबा, बांदा, इस जहाँ पे पॉलिटेक्निक्स, अब, अब देख लीजिए, इसमें तो थोड़े दिमाग लगा लीजिएगा, आपके ज़िले में राजकीय पॉलिटेक्निक संस्थान होना चाहिए, ठीक है। नहीं है तो मत भरिएगा। अगर राजकीय पॉलिटेक्निक संस्थान है, वहाँ पे पद रिक्त हैं, ठीक है, तो आप दूसरे नंबर वाला ये जो है ये भर सकते हैं अगर आपको पॉलिटेक्निक में नौकरी करनी है कनिष्ठ सहायक के रूप में, ठीक है। अब आते हैं आयुक्त गन्ना विकास एवं चीनी, ये लखनऊ का पद है, जिनको लखनऊ में नौकरी चाहिए वो ये भर सकते हैं, ये सिर्फ लखनऊ का पद है, ठीक है। आयुक्त गन्ना विकास एवं चीनी उद्योग विभाग कनिष्ठ सहायक छः, ये जिले के पद हैं, जिनको इस डिपार्टमेंट में नौकरी चाहिए अपने ज़िले में वो ये भर सकते हैं, ये जन जनपद के पद हैं, चौथे नंबर वाला, ठीक है। एक तरफ से सुनते रहिएगा, वीडियो स्किप मत कीजिएगा, ठीक है।
अब आते हैं पाँचवें नंबर पर, निदेशक प्रशिक्षण एवं संयोजन, ये जनपदों पद। अगर आपको अपने जिले में नौकरी चाहिए, ठीक है, आप आंख बंद करके ये डिपार्टमेंट जीरो वन कर दीजिए, आपको अपने जिले में नौकरी मिल जाएगी, क्योंकि पद भी ज़्यादा है, एक सौ चौंसठ पद है। अगर आपको कोई भी छोटा जिला, हर जिले में ये ऑफिस होता है, ठीक है, ये ऑफिस हर जिले में होता है। जो भी जिले वाले कैंडिडेट जो छोटे जिले से हैं, छोटा जिला आप कौन है बड़ा जिले, वो अपने हिसाब से देख लीजिएगा, ठीक है। मैं किसी जिले का नाम लेके नहीं बताऊंगा। अगर आपको अपने जिले में नौकरी चाहिए तो पाँचवें नंबर का भर दीजिएगा। अब आते हैं छठवें पे, नियंत्रक विधिक माप विज्ञान उत्तर प्रदेश लखनऊ इकतीस। इनमें कुछ पद लखनऊ के हैं और कुछ पद जिलों के हैं, तो आप चाहें तो भर सकते हैं। आपको लखनऊ अगर आपके आसपास रहते हैं तो आपको वो भी मिल जाएगा, जनपद वाले रहते हो तो वो भी मिल जाएगा। सातवें नंबर श्रमायुक्त कानपुर मुख्यालय, तो ये सत्ताईसों के सत्ताईसों पद सिर्फ कानपुर के हैं, ठीक है, कानपुर। तो कानपुर के एक तो ये था सिर्फ कानपुर का, और एक ही पहला नंबर और सातवां नंबर दोनों कहाँ के हैं, सिर्फ कानपुर के हैं। पहला नंबर और सातवां नंबर दोनों कहाँ के हैं, कानपुर के। इसमें आपको कानपुर ही नियुक्ति मिलेगी। ये पंद्रह और ये आपका सत्ताईस कानपुर, ठीक है। अब ये क्षेत्रीय कार्यालय श्रमायुक्त उत्तर प्रदेश कानपुर, ये छियासी पद हैं कहाँ के, जनपदों के, डिस्ट्रिक्ट के। अगर आपको वहाँ नौकरी चाहिए, अगर आपको एक सौ चौंसठ ये वाला पसंद नहीं आ रहा अपने जिले में वाला, तो एक छियासी वाला भर दीजिए, इसमें आपको जिले में नौकरी मिल जाएगी। आपको छोटे मोटे जिले में रहते हैं तो इसमें नौकरी मिल जाएगी आपको, ठीक है। अब आते हैं नौवें नंबर पे, महानिदेशक संस्थागत वित्त बीमा, ये पद मुख्यालय के हैं, ग्यारह पद, ठीक है, लखनऊ के, मतलब ये लखनऊ के पद हैं। अगर आपको लखनऊ में नौकरी करनी है तो ये भर दीजिए। कुल सचिव सिद्धार्थ विश्वविद्यालय कपिलवस्तु सिद्धार्थनगर उत्तर प्रदेश, ठीक है। सिद्धार्थनगर और सिद्धार्थनगर जिले के आसपास जो भी कैंडिडेट हैं वो आंख बंद करके ये वाला भर दें, उनको सिद्धार्थनगर में ही नौकरी करनी है यहाँ पे, ठीक है, सिद्धार्थनगर विश्वविद्यालय में। जो सिद्धार्थनगर और सिद्धार्थनगर के आसपास है वो कौन सा भरेंगे, दस, यहाँ पे आप जीरो वन कर दीजिए। ये सिद्धार्थनगर और सिद्धार्थनगर के आसपास तीस पद हमेशा वही रहेगा। अब आते हैं राज्य विधिक सेवा प्राधिकरण उत्तर प्रदेश लखनऊ, ये सिर्फ लखनऊ का पद है, ठीक है, एक पद। निदेशक भूमि अध्यापति निदेशालय राजस्व परिषद लखनऊ, ये राजस्व परिषद लखनऊ का पद है, ठीक है। कुछ इसमें एक आध पद जिले के हो सकते हैं, लेकिन सब लखनऊ के। महानिरीक्षक निबंधन इलाहाबाद, जिनको इलाहाबाद और इलाहाबाद के आसपास नौकरी चाहिए वो कौन सा भरेंगे, नौ नंबर। फिर से सुन लीजिए, जिनको इलाहाबाद और इलाहाबाद के आसपास चाहिए वो तेरह और पंद्रह, ये दोनों कहाँ के हैं, इलाहाबाद के पद हैं, ठीक है। अगर आप इलाहाबाद या इलाहाबाद के आसपास हैं तो कौन सा भरेंगे, तेरह और पंद्रह। कानपुर वाले हैं तो आपको मैंने बताया था कौन सा ऊपर, पहला नंबर और शायद सातवां नंबर, ठीक है, ठीक। बचा कौन सा, महानिदेशक चिकित्सा शिक्षा एवं प्रशिक्षण, जिले के पद हैं। अगर आपको अपने जिले में नौकरी चाहिए तो चौदह नंबर। जिले की नौकरी वालों के लिए एक बार समराइज़ कर देता हूँ। अपने ज़िले में नौकरी चाहिए आपको, चौदह नंबर, आठवां नंबर, पाँचवां नंबर, ये आपको अपने ज़िले में नौकरी दिला देगा, ठीक है। अगर आपको इलाहाबाद में नौकरी चाहिए तो पंद्रह नंबर और तेरह नंबर, ये आपको इलाहाबाद या इलाहाबाद के आसपास वाले रहते हैं तो ये आपको इलाहाबाद में नौकरी दिला देगा। आपको कानपुर में नौकरी चाहिए, पहला नंबर और सातवां नंबर, ठीक है, कानपुर, कानपुर के आसपास, ठीक है। आपको लखनऊ या लखनऊ मतलब लखनऊ में नौकरी चाहिए, तीसरा नंबर, ठीक है, और नौवां नंबर, ठीक है, चौथा नंबर, चौथा नंबर भी कह सकते हैं आप, ग्यारहवां नंबर, ठीक है, बारहवां नंबर, ठीक, ये लखनऊ और लखनऊ के आसपास, ठीक है, समझ गए आप। तो ये आपका रहा विभाग वरीयता प्रपत्र भरने का। और इसके साथ एक और नीचे ये प्रपत्र है, ये भी भर के ले जाइएगा, ठीक है, स्वघोषणा प्रपत्र होता है, ये भी भर के ले जाइएगा। और ये यहाँ पर हस्ताक्षर करिएगा, स्वयं की हस्तलिपि, हिंदी में पूरा नाम और दिनांक लिख दीजिएगा, ठीक है। तो ये वरीयता दीजिए, भर दीजिएगा, कोई दिक्कत हो कमेंट सेक्शन में पूछ लीजिएगा, ठीक है। आप सभी को इंटरव्यू की बहुत बहुत शुभकामनाएं। वीडियो यहाँ तक देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।